पिछले वीडियो में हमने देखा मॉनेटा स्वर्ण की देवी मुद्रा की परिभासा के संदर में तो हमने मुद्रा का परिचय जाना, मुद्रा का विकास क्रम जाना इसके बाद हमने मुद्रा की परिभासा को समझा और उसके कारियों को देखा वित्तिय प्रणाली और वित्तिय संस्था के से करते हैं ये भी जाना आज हम इस वीडियो में देखने जा रहा हैं प्रमुख वित्तिय संस्था है जब हम बात करते हैं वित्त की मतलब वित्तिय संस्था है तो मतलब वे संस्था है, वे संस्था के रूप में कोई व्यक्ती भी हो सकता है जो संस्थागत रूप से कारे कर रहा हूँ मुद्रा एवं वित्तिय प्रणाली अध्याय के अंतरगत कक्छा दस का सामाजी विज्ञान हम लोग पढ़ रहा है मैं हूँ मनीश शंकरतेवारी और आप लोग देखना सुरू कर चुके हैं E-classes by मनीश सर जैसा कि मैं आपको अब भी जश्ट पहले बता चुका हूँ कि हम मुद्रा के बारे में बात कर रहे हैं वित्तिय प्रणाली के बारे में बात कर रहे हैं तो इस दुनिया में या हमारे आसपास मुद्रा की बात करें तो सब के चेहरे मुश्करा उठते हैं आहा क्या बात है जिसकी जेब में अगर मुद्रा हो वह संसार का सुखी व्यक्तियों में गिना जाता है लेकिन ये मुद्राय अगर किसी के पास ना हो तो कैसे मिले उधार ले लो भाई उधार देने के लिए भी बहुत सारी संस्थाएं हैं जो ब्याज लेती हैं पैसा देती हैं ठीक है ना तो ऐसी ही बहुत सारी संस्थाएं हैं जो पैसे लेती हैं और पैसा देती हैं हमसे लेती हैं किसी अन्य जरूरत मन्द को देती हैं हमसे जो पैसा ले रही हमसे जो जमा सुईकार कर रही है उस जमा के बदले हमको ब्याज देती हैं और जिसको लोन के रूपे पैसा देती हैं उस से थोड़ा ज़्यादा ब्याज ले लेती हैं ठीक है ना तो ऐसा कलेन और देन दोनों का काम करने वाली संस्थाएं कहलाती हैं वितीय संस्थाएं? तो ऐसी प्रमुख वितीय संस्थाएं कौन-कौन से चलिए हम आज उनको जान लेते हैं. मुद्रा एवं वित्तिय प्रणाली के अंतरगत आज का हमारा चेप्टर है प्रमुख वित्तिय संस्थाएं भारत में कारेरत सारवजनिक एवं नीजी छेतर की प्रमुख वित्तिय संस्थाएं निमनलिखित है पहला बैंक, दूसरा इंशुरेंस कमपनिया, तीसरा साहुकार और चौथा जमीदार अब आप लोगों को ये दो चीजें तो लग रहे होंगे कि ठीक है बैंक की वित्ती संस्था है, बीमा कमपनिया भी है लेकिन ये साहुकार भीया और जमीदार इवित्ती संस्था है कब से हो गया तो आपको बता दें साहुकारी के पहले लाइसेंस मिला करते थे, पैसे को लेंदेन का काम करते थे गाओं में बड़ी ही लोकप्री संस्था थी, हलाकि बड़ी बदनाम भी थी और एक जमीदारी सिस्टम है जिसको लाड कारणवाल इसने 1893 बंगाल से स्टार्ट किया था, यह भी एक वित्ती संस्था की रूप में कारे करते थी चलिए वन बाई वन हम इनको समझते हैं, सबसे पहले देखते हैं बैंक को, बैंक के कैसा नाम है जिससे आप सभी लोग परिचित हैं, परिचित है न, अच्छ चलिए, बताए बैंक क्या क्या करता है, बैंक पैसे जमा करता है, बैंक FD के रूप में पैसे जमा करता है, बै आत्मेवाई इन्वेस्टमेंट भी करता है तो आध्धुनिक युग में वित्तिय संस्थाओं के अंतरगत बैंकों का विशेश महत्व हैं सामानेता है बैंकों का कारे लोगों का जमाधन स्वीकार करना और उसे जरूरतमंदों को रेन के रूप में देने के लिए जाना जात है बैंकों के द्वारा ही किया जाता है बैंकों का कारे मुद्रा के लेंदेन के साथ साथ शाख का निर्मान करना भी है सरल सब्दों में दिहम कहें तो बैंक जो है मुद्रा एवं साख का व्यवसाय करने वाली संस्था है भारत में सारवजनिक छेतर के अंतरगत इस्टेट कि bank मुद्रा एवं साख का व्यावसाय करने वाली संस था है तो मुद्रा तो समझ में आगे मुद्रा याने मनी साख को आप हिंदी में नहीं समझ रहे होंगे लेकिन अगर हम अंग्रेजी में सब्दों का इस्तेमाल करते हैं credit तो आप लोगों के समझ में आ गया होगा बैंक जो है credit का नर्माल करता है कैसे आप बैंक से गए loan लेने के लिए तो पहली बार में आपने बोला कि bank manager साहिब हमको पांच लाख रुपे loan की आवज सकता है तो क्या आपको पांच लाख रुपे loan ततकाल वो दे देगा बिल्कुल नहीं देगा वो सबसे पहले वो देखेगा कि आप इस loan को पटा पाने की इस्थिती में है या नहीं पटा पाने की इस्थिती में है की नहीं पतलब आपकी depth कितनी है आप उस पैसे को पटा पाएंगे की नहीं तो वो तिये पांच लाख रुपे ना दे करके आपको दो लाख रुपे दिया उसने देखा कि आपके पास इतनी संपत्ती है यह सारी चीजह है यदि बैंक को आपने पैसा नहीं दिया तो वो इन संपत्तियों से पैसा ले लेगा तो पहली बार आपको उसने दो लाख रुपे दे दिया आपकी संपत्ती के साब से आपकी जो हैसियत थी उसे साब से जब आपने समय पर वो दो लाख रुपे पेट कर दिये तो आप क्रेडिट बन गई है बैंक में वो पैसा दो लाख आपको 6 साल के लिए मिला था निरधारिक ब्याज दर पे उस पैसे को आपने 3 साल में वापस कर दिया और बैंक का ब्याज यू पटा दिया अब बैंक के पास आपकी साख तयार होगे क्रेडिट बन गई मतलब अब बैंक के पास आप जाएंगे तो हो सकता है पांच की जगा 6 लाख रुपे आपको दे दे क्या हो क्योंकि बैंक में आपकी क्रेडिट बन चुकी है आपकी साख अच्छी हो चुकी है तो इस तरह से बैंक मुद्रा एवं साख दोनों का व्यावसाय करने वाली संस्था है 1991 के बाद निजी छेतर के निजी छेतर में भी अनेक बैंक के स्थापित किये गए हैं इसे ICICI Bank, HDFC Bank, UTI Bank, Indus Bank ये सारे निजी छेतर के बैंक हैं वर्तमार में निजी छेतर के बैंकों का कारिश चेतर भी बहुत अधिक बढ़ गया बैंक वह संस्था होती है जो मुद्रा एवं साख का व्यावसाय करती है Money and Credit मुद्रा का व्यावसाय साउंज में आएगा कि मुद्रा ली हमसे जरूरत मंद को दी अब वो जरूरत मंद को मुद्रा दे रहे हैं उस जरूरत मंद व्यक्ती की क्रेडिट होगी बैंक में तो ही मिलेगा ऐसा नहीं है कि हम पहुँच जाएं कि साब हमको पाँच लाग रुपे लोन देना जरा और साब तिजोरी में से निकाले वो पाँच लाग पकड़ाया अगलो भई यह जाओ संबाव है क्या नहीं उसके लिए वो देखेंगे कि आप इस बैंक से जो लोन ले रहा है उसको पटा पाने की स्थिती में है की नहीं फिर उसके अधार पर आपकी साख तयार होती है उस साख के अधार पर बैंक की डिसाइड करता है कि नहीं हम पाँच लाग नहीं आपको दो लाग दे पाएंगे आपको दो लाग दिये छे वर्ष के लिए छे वर्ष के लिए और ब्याज दर तै कर दी आपने अपनी सारी उर्जा लगा कर उस ब्याज से लिए गए लोन को बैंक में जाका पटा दिए कितन दिनों में? मातर तीन वर्षों में सम्पून ब्याज के साथ चुकता है साब केता बैंक के साथ ना लेना एक ना देना दो और अपन बैंक से चल दीए वापस अब bank में आपकी साख बन चुकी तो bank manager खुदी बोलेगा रहे भाई साब रोको तो आप बोल रहते हैं आपको 5 लाख रुपे की जरूरत है तो आप क्या बोलेंगे भाई आपने मना कर दिया था कि मेरी हैसियत नहीं है सारवजनिक खेतर के bank विये गरते हैं निजी खेतर के भी करते हैं सारवजनिक खेतर के bank को में state bank के लाहबाद bank, kenra bank, bank of India निजी खेतर में ICICI bank, HDFC bank और Indus bank ये सारे bank काम करते हैं वित्ती संस्थाओं में अब हम देखते हैं bima company को चलिए, बीमा कमपनियां, बीमा जोखिमों के दुस परिणामों से सुरक्षा प्रदान करने की एक व्यवस्था है, मानो जीवन के साथ साथ वस्तूओं, सेवाओं और व्यापारिक क्रियाओं का भी बीमा होता है, बीमा कमपनियां प्राप्त धनराशी का विभिन उत्पाद कारियों में निवेश करती है, इससे देश का आर्थिक विकास होता है, सन 1991 के बाद से जो इंशुरेंस का सेक्टर है, जो बीमा का छित्र है, वह निजी कमपनियों के लिए भी खोल दिया गया है, बीमा छित्र से भी आप लोग अप परिचित तो होंगे, हलाकि ये सारी ची हमारे हेल्थ इंसुरेंस का लिए स्वास्थ बीमा करा लिया, अब मालोग किसी जैसे हमारा स्वास्थ खराब हो जाता है, और हमारा स्वास्थ बीमा है, तो हमारे उपर आर्थिक बोजनी पड़ेगा, मतलब हमने जो हमारी मेहनत का पैसा बैंक में जमा करके रखा है, किसी विशेश जरूरी काम के लिए अब उस पैसे में हमको हाथ लगाने की जरूरत नहीं है क्यों क्योंकि भीया हमने health insurance करा रखा है तो वो health insurance company जो है वह हमारे स्वास्थ के लिए जो भी खर्च होगा वो पैसा hospital को पेट कर देगा यह हो गया काम जोखिम का जोखिम जो हमारे जीवन में आये था उसकी जो दुस परिणाम थे कि अगर पैसा टाइम पे नहीं लगता नहीं मिलता तो हो सकता है कोई अनौ नहीं हो जाती तो यह दुस परिणाम से हमको बचा लिया इस insurance company ने ठीक है ना अब मालो कभी कोई casualty हो भी जाए और insurance है तो जो परिवार आश्रित था casualty जिसके साथ हुई इसको उपर तो क्या होगा पैसा बीमा कंपनियां देंगी और वह परिवार सुरक्षित हो जाएगा तो इस तरह मनुस्य की जीवन में कई प्रकार के जोखिम आते हैं उन जोखिमों के से जो दुस परिणाम होता है उन दुस परिणामों से बचत करने के लिए बीमा आवजसक होता है और जब हम बीमा करवा लेते हैं तो ये बीमा कंपनियां हमको एक छाते के रूप में सुरक्षा कवच प्रदान करती हैं अच्छा बीमा कंपनियों ने हम से पैसा ली और जाके बैंक में जमा कर दिया नहीं बैंक वाले कितना ब्याज देंगे इनको 2% 4% 6% 10% इससे क्या होने वाला है बीमा कम्पनियां इन पैसों को उत्पादक कारियों में लगाती है निवेश करती हैं बड़ी बड़ी कम्पनियों में निवेश करती हैं फैक्टरीज में निवेश करती हैं रियल इस्टेट्स में निवेश करती हैं मतलब जिससे पैसा बढ़ है ऐसी चीज़ों में वे संस्था की रूप में काम करने वाला व्यक्ति साहुकार साहुकार या महाजन वह व्यक्ति है जो ग्राहकों को समय समय पर रेण उपलब्ध कराता है साहुकार दो प्रकार के होते हैं पहला क्रशक साहुकार और दूसरा व्यावसाईक साहुकार इनको हम इस तरह समझ सकते हैं क्रशक साहुकार वेव्यक्ति कहलाते हैं जो मुख्य रूप से क्रिसी करते हैं लेकिन धनवान होने के कारण धन उधार देने का कारिश सहयक के व्यवसाय के रूप में करते हैं और व्यवसायक साहुकार वेव्यक्ति कहलाते हैं जिनका मुख्य व्यवसाय धन उधार देना ही होता है, ठीक है न? अब यहाँ पर आपको ये चीज़ समझना जरूरी है कि साहुकारी की जाती ठीक है साहुकार दो प्रकार के हो गए एक हो गया क्रसक साहुकार एक हो गया व्यावसाइक साहुकार क्रसक साहुकार वो जो आपके गाउं का आपके छेतर का बड़ा किसान है खेती बाड़ी करता है, अपनी फसल को बेचने के बाद, अपनी फसल का उत्पादन करने के बाद, उसके पास इतनी ज्यादा फसल उत्पादित हो जाती, इतनी ज्यादा फसल होगा लेता है, कि उसको मंडी में जाके बेचता है, उससे पैसा कमाता है, उस पैसे को वो कुछ क बैंक में जमा कर देता है और कुछ पैसे वो उधारी पे चलाता है ब्याज पे ठीक है ना तो जो बड़े किसान अपनी बचत पुंजी को ब्याज के ब्याज कमाने के लिए बाजार में उधार देता है वह कहलाता है क्रिशक साहुकार और वो साहुकार जिसका धंदे ही है कि मेरो को भी धन उधार ही देना है बोलते हैं फलाने सेट का काम है दस परसेंट को दे दे जाओ ले आओ आधी रात को पहुंच जाओ दे देते हैं थोड़ी बहुत वो अपनी जमानत वगएरा के लिए कुछ चीजें रख लेंगे जमीन देने का होता है ये दोनों सी समझ में आ गई अब साहुकार जो पैसा देता है वह किस अवधी के लिए देता है चलिए उसे देखते हैं साहुकारों के कारे करने का तरीका बड़ा सरल होता है कोई बहुत ज़्यादा कठेन लिखा पड़ ही नहीं आप गए आपने बूला भ इन तीनों प्रकार के रण साहुकार दे देता है। यह उत्पादन और उपभोग दोनों कारियों के लिए रण देते हैं। और जैसा कि मैंने बताया कि कभी वे जमानत पर रण देते हैं, कभी बिना जमानत के भी वे रण दे देते हैं। साहुकारों का क्रिशी वित्य में महत्वपूर्ण स्थान है। आजकल साहुकार क्रिशी वित्य की लगभग 25% आवश्चक्ता की पूर्ती करते हैं। साहुकार लोगपरी बहुत होते हैं, लेकिन इसके बावजूर भी बदनाम है। बदनामी के कारण क्या है? बड़ी उची ब्याज दर पर वे रकम देते हैं, पैसा देते हैं, अग्रिम ब्याज लेते हैं, कई बार तो बोलते हैं भी है इतना पैसा अग्रिम ब्याज की रूप में आप जमा करते जाओ, मूल धन बात में देना ब्याज तो आप जमा करी है पहचान वाले से बात हो गई भैया ठीक है इतना परसेंट ब्याज रहेगा ठीक है आपने ब्याज पटा भी दिया है तो यह हिसाब में गड़बली करते हैं साथ ही बेगार कराना आप पैसा लेके गए हैं गरीब आदमी है साहुकार बड़ा आदमी है अब आपने उससे प कारण सरकार ने साहुकारों पर नियंत्रन लगा दिया है हलाकि ग्रामीर छेत्रों में अभी यह चलते हैं पुरानी फिल्वों में हम अक्सर देखा करते थे कि गाओं का गरीब किसान साहुकार के पास जाता पैसे ब्याज पल लेता और साहुकार हिसाब में गड़बली कर देता हम अक्सर गाओं में सुनते हैं कि फलान साहुकार ब्याज पर पैसे देता है लेकिन बहुत गड़बल करता है यह ध्यान से लेकिन मजबूरी यह रहती थी गरीब किसानों की कि उनको किसी भी तरह से पैसा तो मिल जाता था अब वो उस साहुकारी के मकड़ जाल में फस जाते थे ब्याज की बड़ी उची दर, एडवांस में ब्याज ले ले लेना, हिसाब केताब गड़बल करना और गरीबी का यह फायदा उठाना कि अरे तेरा ब्याज इसमें इनका नहीं आया चले काम कर, मेरे खेत में यह काम है जागे कर आना, अब आप क्या बोलोगे जी साहुकार जी मैं करके आता हूँ, क्यों कि भाईया पैसा जो धार लिये हैं आज में हमने, तो इस वज़य से सरकार के पास बहुत सिकायते पहुची कि साहुकार लोग यह गड़बड़िये करते हैं, और सरकार ने साहुकारी पर नियत्रन लगा दिया, ठीक है समझ में अब हम अंतिम वित्ती एसंस था, जमीदार को और समझने चली, जमीदार, इस प्रथा का आरंब 1793 में लाड कॉर्णवालिस ने बंगाल में किया था, बड़े भूस्वामी ही जमीदार होते थे, इनका कार किसानों से लगान वशूल करना था, यह किसानों से लगान वशू के लिए भी रण दिया करते थे, जमीदार नाम सुनते ही आप लोगों के दिमाग में इची जाती होगी कि एक बहुत बोटा खट्डूश टाइप का पूरा किसान है और विलेन जैसी छवी उभर जाती है ना, जिसके पास जमीन का भंडार बहुत ज़्यादा जमीन हो, ऐस लोगों को लाड कारण वाले से ने कुछ अधिकार दे दिये थे कि अपने छित्र के छोटे-छोटे किसानों से आप लगान वसूल करो, उस लगान का कुछ हिस्सा आप रख लो और बाकी सरकार को दे दो, किस सरकार को? अंग्रेज सरकार को, जमीदार लोग बड़ी कर बाकी का हिस्सा अंग्रेज सरकार को दे देते, इस तरह एसे लाड कारण वालेस ने ये विवस्था चालू की थी, लेकिन वहाँ पर कई वार ये होता था, चुकि जमीदार पैसे वाला होता था, तो वह अन्न किसानों को भी ब्याज पर पैसा मुहिया कराता था, इनके रिण वसूले में भी निर्दैता का व्यवहार करते थे, जिससे किसानों का सोसरन होता था, परिणाम सरूप सभी राज्यों ने कानून बनाकर जमीदारी प्रिथा को पूर्ण तया समाप्त कर दिया, तो ये आपने देखा जमीदारों के बारे में, जो लाड कारन वालेस ने स्टार्ट किया था, तो साहू कारों से भी एक कदम आगे होते थे, ये बड़ी उची ब्याज़ दर में पैसा लेते, अब इनके पास ड़केत लटेत होते हैं, क्योंकि इनके पास लगान वसूली का लाइसेंस दी आता सरकार ने, तो इनके पास तो लाइसेंस था कि जा निर्दय ताके साथ में उस किसान की ठोकाई पिटाई भी हो जाती, उसकी जमीन भी बिग जाती, उसके गहने जेवर बिग जाते और इस्थिति ये बनती कि जमीदार का पैसा ही नहीं पट पाता और किसान निपट जाता, इसलिए जब इस तरह की सिकायत हैं, अलग-अलग सरकारों के पास में पूरे भारत देश में पहुंची किसानों के द्वारा कि ये जमीदार ने हमारा जीना हराम कर दिया है, कर्ज दो रोपे लिया और दो सो बता रहा है, तब फिर सरकारों ने इस पर बेन लगा दिया, फुल इस्टाव, तो इस तरह से आप लोगों ने सम लगा दे रहे हैं, इन प्रेश्णों को चलिए नोट कर लीजिए, तो इस प्रकार मुद्रा एवं वित्ति ये प्रणाली का या है, चौथा वीडियो है, तीन वीडियो में आपने पहले वीडियो में देखा मुद्रा से परिच्छा है और उसका विकास क्रम, दूसरे क्या है, बैंक, दूसरा है बीमा कमपनिया, तीसरा साहुकार, चौथा जमीदार, इसमें चौथे और तीसरे वाले की कहानी खतम हो चुकी है, वर्तमान में बैंक और बीमा कमपनिया ही महत्तवपूर्ण हैं, जिनको आप लोग याद रखना है, लेकिन पुराने समय में जो साहुकार और जमीदारों के अत्याचार थे, वे कौन से अत्याचार थे, इनको आप सब्दों में याद कर लेना, चार प्रमुखत्याचार थे, क्या थे उनके, उची ब्याजदर नमर एक, दूसरा, अग्रे में ब्याज, तीसरा, हिसाब में बहुत गड़वडी करना, और इन प्रश्णों का उत्तर अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए, मैं चलता हूँ थोड़ा सा स्वसाहता समूवाले लोग बुला रहे हैं, उनसे मिलके आता हूँ, और वो क्या बताते हैं, फिर मैं वो चीज़ें आपको सेयर करूँगा, ठीक है, और हाँ, एक बात और, इस